हालांकि अभी थाईलैंड गवर्नमेंट ने इंडियंस के लिए वीज़ा फ्री कर दिया है, यानी आपको वहाँ पे जाके कोई भी फी भरनी नहीं है। कि बैग पैक कीजिए और निकल जाइए थाईलैंड के लिए। अब मैं आपको थाईलैंड ट्रिप का मेरा एक्सपेंस कितना रहा, कितना खर्चा हुआ, आप जाओगे तो आपको कितना खर्चा हो सकता है, तो ये सारी बातें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। अगर आप मेंबरशिप लेते हो तो आपको स्पेशल वीडियो वहां पे मिलेगी, समझ रहे हो स्पेशल वीडियो का मतलब? हाँ। So hello guys, welcome back to another video. जैसे ही थाईलैंड सीरीज के वीडियो खत्म हुए, अब मैं आपको थाईलैंड ट्रिप का मेरा एक्सपेंस कितना रहा, कितना खर्चा हुआ, आप जाओगे तो आपको कितना खर्चा हो सकता है, तो ये सारी बातें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। मेरे पास यूट्यूब से और इंस्टाग्राम से कमेंट आ रहे थे कि भाई आपकी थाईलैंड सीरीज का सीजन वन का कितना खर्चा हुआ, तो उसके ऊपर आप वीडियो बनाए, तो इसीलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूं उन सभी के लिए जिन्होंने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो किया है और यूट्यूब पे सब्सक्राइब किया है। तो स्पेशली इनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो फटाफट से आप डायरी और पेन लेके बैठ जाइए ताकि आपको जो भी इंफॉर्मेशन बताओ वो इंफॉर्मेशन आप नोट कर सके। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले नीचे थैंक्स बटन है, अगर आप मेरी कोई भी हेल्प करना चाहते हो तो थैंक्स गिविंग बटन से आप मेरी हेल्प कर सकते हो ट्रैवल में। और साथ में ज्वाइन बटन है, ज्वाइन बटन में जाके आप मेंबरशिप ले सकते हो। मेंबरशिप के ऊपर भी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा ताकि आपको पता चले मेंबरशिप लेने से क्या-क्या होगा। लेकिन अभी आपको छोटी सी बात बता देता हूं। तो भाई लोग, अगर आप मेंबरशिप लेते हो तो आपको स्पेशल वीडियो वहां पे मिलेगी, समझ रहे हो स्पेशल वीडियो का मतलब? हाँ, तो अगर समझ में आ गया है तो ठीक है, नहीं आया है तो आप मेंबरशिप ले लेना, आपको पता चल जाएगा। तो भाई लोग, आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं थैंक्स बटन के थ्रू और ज्वाइन बटन के थ्रू, जहां पे आप मेंबरशिप लेके मेरी हेल्प कर सकते हैं। सो अभी हम आते हैं मेन बात पे। थाईलैंड घूमने जाओ तो आपका कितना बजट होना चाहिए, आपका कितना खर्चा हो सकता है। जब मैं पहली बार थाईलैंड गया था उस टाइम मेरा कितना खर्चा हुआ, इस वीडियो में आज मैं आपको ये बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो कहीं मत जाइएगा, वीडियो में रुके रहना। अब आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे, थाईलैंड का मेरा कितना खर्चा हुआ। मैंने ये सब नोट डाउन करके रखा है, तो फटाफट से आप डायरी और पेन लेके बैठ जाइए ताकि आप ये सारी इंफॉर्मेशन नोट कर सके। तो आपको क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कितना खर्चा होगा और टोटल एक्सपेंस भी कितना होगा। इतनी बातें आप याद रखना। आपके पास passport होना चाहिए, फ्लाइट कंफर्म टिकट होनी चाहिए आने और जाने की। फिर डॉक्यूमेंट में इंश्योरेंस होना चाहिए, हालांकि इंश्योरेंस अभी रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन इसके ऊपर भी मैं बात बात करूंगा। आपका वाइट बैकग्राउंड वाला फ़ोटो होना चाहिए, तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। उसके बाद आपको वीज़ा फीस देनी पड़ेगी बाईस सौ बाट। हालांकि अभी थाईलैंड गवर्नमेंट ने इंडियंस के लिए वीज़ा फ्री कर दिया है, यानी आपको वहाँ पे जाके कोई भी फ़ी भरनी नहीं है। वीज़ा फ्री का जो टाइम रहेगा इंडियंस के लिए 10 नवंबर 2023 से लेके 10 मई 2024 तक रहेगा। थाई बाट आपको कितना कैश कैरी करना है, सिम कार्ड के बारे में बताऊंगा, एयरपोर्ट से होटल कैसे जाना है, थाईलैंड में फूड बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है तो उसके बारे में थोड़ा डिटेल से मैं बताऊंगा। ट्रैवल करोगे थाईलैंड के अंदर ग्रैब वगैरह में तो उसके ऊपर भी मैं आपको बताऊंगा। फिर आता है नाइट लाइफ। नाइट लाइफ में आप कहाँ पे घूम सकते हो, आपको कितना खर्चा हो सकता है, एंड शॉपिंग आप कहाँ पर कहाँ पे कर सकते हो, तो एक दो जगह का नाम आपको बताऊंगा और कितना खर्चा हो सकता है। सो, अभी मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ वो है सिंगल पर्सन के बारे में। तो मैं गया था पंद्रह दिनों के लिए। आप सात से दस दिन या पंद्रह दिन जाओगे तो आपको कितना खर्चा हो सकता है, अभी आपको मैंने जितनी बातें बताई वो सारी बातें वन बाय वन डिटेल में मैं एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो में रुके रहना, कहीं मत जाना, वीडियो बिल्कुल भी बीच में मत छोड़िएगा, फिर आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। तो भाई लोग वीडियो को बिल्कुल भी बीच में मत छोड़िएगा। तो सबसे पहले बात करता हूँ passport के बारे में। तो आपका passport सिक्स मंथ वैलिडिटी वाला होना चाहिए। सेकंड फ्लाइट के बारे में, तो फ्लाइट का मेरा जो बजट था I think twenty four thousand and five hundred rupees, चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपीज़ मैंने पे किए थे आने और जाने के। तो आप नवंबर में, नवंबर दिसंबर में जाओगे तो आपको ये फ़्लाइट के टिकट्स एक्सपेंसिव पड़ेंगे। अगर आप अक्टूबर सितंबर में चले जाओ तो उस वक्त फ़्लाइट की प्राइसेस बहुत ही कम रहती है, तो आप उस टाइम ट्रैवल करना पसंद कीजिएगा। मेरी छुट्टी होती है नवंबर में, इसीलिए मैं चला गया था नवंबर में, तो मुझे थोड़ी फ़्लाइट महंगी पड़ी थी। लेकिन आप नॉर्मली जाओगे तो 18 से लेके तीस हज़ार के बीच में आपको आने और जाने की फ़्लाइट मिल जाएगी। फ़्लाइट के ऊपर भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो वो वीडियो भी आप देखना मत भूलिएगा गाइस। नेक्स्ट है वीज़ा के बारे में। तो वीज़ा बाईस सौ बाट आपको पे करना पड़ेगा। मैंने आपको पहले बता दिया है कि अभी हाल फिलहाल थाई गवर्नमेंट ने वीज़ा को फ्री कर दिया है इंडियंस के लिए, मतलब कि आपको 10 नवंबर 2023 से लेके 10 मई 2024 तक सारे इंडियंस को फ्री में एंट्री मिलेगी, कोई भी वीज़ा फ़ी आपको देनी नहीं पड़ेगी। इन बिटवीन जाते हो तो आपको वीज़ा फ़ी नहीं देनी है, उसके बाद जाओगे तो आपको वीज़ा फ़ी देनी पड़ेगी बाईस सौ बाट। तो फटाफट से आपकी बैग पैक कीजिए और निकल जाइए थाईलैंड के लिए। वीज़ा के बाद इमिग्रेशन के लिए जाओगे तो वहाँ पे आपको शायद ये लोग पूछ सकते हैं आपके पास थाई बाट कितना इन हैंड आप कैश कैरी कर रहे हो। सिंगल पर्सन के लिए आपको दस हज़ार बाट कैरी करना पड़ेगा और आप फैमिली के साथ जा रहे हो तो बीस हज़ार थाई बाट कैरी करना पड़ेगा। ये रिक्वायर्ड है, इनकी Thai Embassy की वेबसाइट के अंदर ये मेंशन किया गया है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी ये इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, वहाँ पे आप जाके पढ़ लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम में नहीं पढ़ना चाहते हो तो प्लीज़ कैरी कीजिएगा, दस हज़ार बाट कम से कम कैरी कीजिएगा, क्योंकि आपको वहाँ पे जाके भी करेंसी एक्सचेंज तो करवानी है तो आप इंडिया से ही करवा के ले जाइए, क्योंकि वहाँ पे आप करवाओगे तो आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा और इंडिया में रेट आपको कम मिलेगा, तो आप यहाँ पे करवा के ही जाइए, तो वहाँ पे जाके कोई झंझट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सिम कार्ड आप ट्रू फोर जी का लीजिएगा, उसका नेटवर्क बहुत ही अच्छा है और प्राइस भी बाकी सिम कार्ड के मुकाबले कम रहेगा। तो उसकी जो सिम कार्ड की जो प्राइस है वो आठ से दस दिनों के लिए अगर आप ले तो आपको तीन सौ से पाँच सौ बाट देने पड़ेंगे, और आप पंद्रह दिन की सिम कार्ड लेते हो तो आपको तकरीबन पाँच सौ से लेके नौ सौ हज़ार बाट तक आपको देना पड़ेगा। अगर आप बैंकॉक में रुकने वाले हो तो अगर सुवर्ण भूमि एयरपोर्ट पे आप उतरते हो और वहां से आपको बैंकॉक जाना है तो सबसे बेस्ट और चीपेस्ट रास्ता है जो है एयरपोर्ट लिंक रेल। यार इतना सस्ता मतलब आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि तो मैं एयरपोर्ट रेल लिंक से गया हूं तो तकरीबन 40 बाट ओनली लगे मुझे एयरपोर्ट से प्रातुनम एरिया तक जाने के लिए, तो बहुत ही सस्ता है। आप एयरपोर्ट लिंक से जाना पसंद कीजिएगा, कैब या फिर ग्रैब मत बुक कीजिएगा, वो आपको 500-700 बाट का चूना लगा देंगे। एयरपोर्ट लिंक जो रेल होती है वो आपके लिए सबसे चीप रहेगा, सिर्फ 40 बाट में आपको पहुंचा देगी बैंकॉक तक। बैंकॉक उतरते हो और यहाँ से पटाया डायरेक्ट जाते हो तो आपको एयरपोर्ट से तकरीबन 150 से 200 बाट में आपको पटाया पहुंचा देगी, और पटाया से एयरपोर्ट में 150 बाट से 200 बाट में आपको एयरपोर्ट पहुंचा देगी। तो ये आप बस से जा सकते हो, वहाँ पे बस आपको मिल जाएगी एयरपोर्ट में और इजीली Travel कर सकते हो। बस एसी रहती है और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है। अभी सबसे इम्पोर्टेंट बात है फूड, खाना। तो अगर आप स्ट्रीट फूड खाते हो तभी आप मान के चलो कि पर डे का मतलब दो टाइम आप खाओगे तो पर डे का आपको तकरीबन पानी और साथ में फ्रूट वगैरह आप बाई करोगे तो आपको 500 से 600 बाट लगेगा ही लगेगा। अगर आप होटल में खाते हो तो दो टाइम का लगभग आपको पड़ेगा 600-800 बाट पड़ेगा और मान के चलो पानी वगैरह मिला के 800 से 1000 बाट आपका लगेगा ही लगेगा। मतलब इंडियन रुपीस में आपको बताने जाऊं तो 2000 से 2200 के आसपास आपको खर्चा होगा। उसके बाद आती है आप इधर उधर ट्रैवल करोगे बैंकॉक में, पटाया में, तो बैंकॉक में सबसे आपको सस्ता रहेगा ग्रैब, और उसमें भी आप सिंगल पर्सन जा रहे हो तो ग्रैब बाइक ही करना, वो सबसे सस्ती रहती है इधर उधर जाने के लिए। और पटाया में जाओगे तो आपको ग्रैब तो मिल ही जाएगी, लेकिन ग्रैब बहुत कम चलती है। वहाँ पे आपको, वहाँ पे आप इधर से उधर जा सकते हो एकदम सस्ते में, और उस एप्लीकेशन का नाम है बॉल्ट। तो आप बॉल्ट से ट्रैवल कीजिए, वहाँ पे आपको बहुत ही सस्ते में इधर उधर जा सकते हो। उसके बाद आता है नाइट लाइफ वगैरह घूमने के लिए, तो नाइट लाइफ आपके ऊपर है। नाइट लाइफ में आप क्या घूमोगे और किस जगह पे जाओगे, आप किस तरीके से घूमने वाले हो, ये आपके ऊपर है। आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ, लेकिन आप, मेरा जो एक्सपीरियंस है वो है 500 से 1000 बाट लगेगा, यानी 2000 के आसपास आपका इंडियन रुपीज़ खर्चा हो सकता है। अभी आपको स्टे के बारे में बताता हूँ। अगर आप सिंगल पर्सन हो तो हॉस्टल में रुकिए। इंडियन रुपीज़ 400 से 800 रुपये में आपको एक से बढ़कर एक हॉस्टल मिल जाएगी बैंकॉक और पटाया दोनों में। अगर आप फैमिली के साथ रुक रहे हो और सिंगल पर्सन भी हो और आपको हॉस्टल पसंद नहीं है मेरी तरह, तो आप रह सकते हो होटल में। होटल भी आपको इंडियन रुपीज़ 800 से लेके 3000 के बीच में मिल जाएगी बैंकॉक, पटाया एंड फुकेट के अंदर। एंड लास्ट में गाइस शॉपिंग। शॉपिंग के लिए आप, आ, मैं दो जगह आपको बोलूँगा। पहले है प्रातुनाम, यहाँ पे बहुत सारे इंडियंस जाते हैं और वहाँ प्रातुनाम एरिया के अंदर इंदिरा मॉल है, इसके अंदर आप चले जाइए, वहाँ पे ज़्यादातर हिंदी बोलने वाले लोग मिल जाएंगे आपको। से बर्मा से, बांग्लादेश से आते हैं, पाकिस्तान के भी कुछ कुछ लोग हैं। अच्छी तरह से आ, समझ में भी आएंगे क्या बोलेंगे। बाकी तो अब और कोई जगह पे जाओगे तो वहाँ पे शायद ही कोई हिंदी बोलने वाला मिल जाएगा, तो इंग्लिश और थाई लैंग्वेज बोली जाती है, तो आपको समझ में नहीं आएगा, थोड़ा इजी भी रहेगा आपको प्रातुनाम के अंदर, इंदिरा मॉल के अंदर। तो इंदिरा मॉल की वीडियो आपने नहीं देखी है तो SEASON 1 और SEASON 2 में मैंने वीडियो बनाई है, वो ऊपर आई बटन में Link दे दूंगा, वहाँ से जाके आप वीडियो देख सकते हैं। आप चातुचाक वीकेंड मार्केट में भी शॉपिंग करने के लिए जा सकते हैं। तो ये शॉपिंग मार्केट आप कवर कर सकते हैं। और शॉपिंग में एज यूजुअली आपको 3000 बाट से लेके 10,000 बाट का आपका खर्चा हो सकता है, आपके ऊपर है आप क्या बाय करना चाहोगे। इंडियन रुपीस में आपको मैं बताऊं तो 5 से 10,000 के बीच में भी आप आसानी से खरीदी कर सकते हो। तो अभी मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अभी मेरा कितना बजट हुआ था वो मैं इन शॉर्ट बता देता हूँ फटाफट से।
तो मेरा फ़्लाइट का खर्चा हुआ था चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये आने और जाने का। तो उस टाइम पे मेरा खर्चा हुआ था वीज़ा का बाईस सौ बाट, यानी इंडियन करेंसी में आपको मैं बताऊं तो पचपन सौ से छः हज़ार के बीच में होता है। सिम कार्ड मैंने तब लिया था तीन सौ निन्यानवे बाट का, तो मतलब पकड़ के चलो चार सौ बाट यानी होता है हज़ार बारह सौ रुपये का। और उसके बाद मैं एयरपोर्ट से होटल गया था, सिर्फ चालीस बाट आना और चालीस बाट जाना, इतना ही मेरा खर्चा हुआ था। वहाँ से मैं गया था पटाया, तो पटाया इकमाई बस स्टेशन से मैं गया था बस में, वहाँ पे मुझे 135 बाट देने पड़े थे और रिटर्न आने के बैंकॉक तक के भी मुझे 135 बाट देने पड़े थे। उसके बाद आप फूड का मान लो, आप आठ से दस दिन जाते हो तो पंद्रह से सत्रह हज़ार आपका खर्चा होगा। टैक्सी ग्रैब का मान लो पाँच से छः हज़ार खर्च। नाइट लाइफ अगर आप घूमते हो तो आपका पाँच एक हज़ार आप मान के चलो। इंश्योरेंस अगर आप करवाते हो तो 700 800 के आजू बाजू पकड़ के चलना। होटल का खर्चा मेरा बैंकॉक का हुआ था तकरीबन सेवन थाउजेंड, जो मैं सेवन नाइट के लिए रुका था। और पटाया का मेरा था सिक्स थाउजेंड, यानी दोनों मिला के मेरा तेरह हज़ार चौदह हज़ार के आसपास होता है। ये आपका एक्सपेंस अलग हो सकता है। मेरा जो एक्सपेंस हुआ वो सत्तर से अस्सी हज़ार हुआ था चौदह पंद्रह दिन की ट्रिप का खर्चा। अगर आप जाओगे तो आपका बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, लेकिन ये जो मैंने बताया है वो मिनिमम अमाउंट है। अभी के टाइम में आप थाईलैंड ट्रैवल कर रहे हो तो आपको पकड़ के चलना है सत्तर से अस्सी हज़ार में आप सिंगल पर्सन घूम के आओगे, क्योंकि अभी फ्लाइट की जो टिकट्स है बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुकी है। हाँ, इसके ऊपर आपको मैं ये बात बताना चाहूँगा, नियरेस्ट सिटी जो इंडिया की है वहाँ से आप थाईलैंड जाते हो तो आपको फ़्लाइट थोड़ी सस्ती पड़ेगी, बाकी का खर्चा तो आपको लगेगा ही लगेगा। जैसे मान लो मैं अभी मुंबई से फ़्लाइट के बारे में बता रहा हूँ तो मेरी फ़्लाइट थोड़ी महंगी पड़ेगी। अगर आप दिल्ली से जाओगे थोड़ा सस्ता पड़ेगा, और उससे बेटर है कोलकाता से आप जाओगे तो और भी सस्ती पड़ेगी आपको फ़्लाइट, आने जाने में कुछ बारह पंद्रह हज़ार में हो जाएगी। अगर आप मुंबई से जाओगे तो आपको बीस पच्चीस हज़ार देना पड़ेगा। बहुत सारे मैंने वीडियो देखे यूट्यूब पे, तो बहुत लोग ना अलग अलग बात बता रहे हो, तीस पैंतीस चालीस पचास हज़ार में घूम के आ जाएंगे। भैया ये ज़माना गया अभी तीस पचास हज़ार में घूमने का। अभी के टाइम में थाईलैंड बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया है। सत्तर से अस्सी हज़ार आपका खर्चा होगा ही होगा। जो भी गुजरात से और मुंबई से ये सब एरिया से आ रहे हैं तो उनको सत्तर से अस्सी हज़ार आपको पर पर्सन लेके चलना है। फैमिली के साथ आओगे तो सवा लाख से डेढ़ लाख आपका लगेगा ही लगेगा। जो भी मैंने ये जानकारी आप तक पहुंचाई वो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपको इन फ्यूचर काम आएगी। और गाइज आपको ये बात बोलना चाहूँगा कि ये वीडियो अगर आपने ध्यान से देखी होगी तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर इसमें कुछ छूट जाता है, कुछ रह गया है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए, Endless Travel 290 को।
आप वहाँ पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं और मैं आपको 24 आवर्स से लेके 48 आवर्स में रिप्लाई करूंगा, ज़रूर से करूंगा, 100%, डोंट वरी। अगर मैं कुछ काम में होऊंगा, अगर मैं ट्रैवलिंग कर रहा होऊंगा तभी मैं आपको रिप्लाई नहीं दे पाऊंगा, लेकिन मैं ट्राई करूंगा 100% कि आपको मैं रिप्लाई दूं। अगर आपकी कोई समस्या है तो आप मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको हेल्प करने की कोशिश ज़रूर करूंगा। ये जो मैंने आपको अभी इंफॉर्मेशन दी ये मेरे एक्सपीरियंस से दी है, आपका एक्सपीरियंस अलग हो सकता है गाइस। तो इसमें मैंने मेरा सीज़न वन का एक्सपेंस शेयर किया है। अभी नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगी उसके अंदर मैं सीज़न टू का मेरा एक्सपेंस मैं शेयर करूंगा, वो वीडियो भी आप देखना मत भूलिएगा गाइस। सो गाइस, मैंने जितनी भी जानकारी आप तक पहुंचाई, जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से बताएगा। वीडियो आपको कैसा लगा वो भी कमेंट के माध्यम से बताएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक ठोक देना। ये टारगेट मैं रख रहा हूं कि आप कैसे भी करके 2000 लाइक्स इस वीडियो को पहुंचा दीजिए। अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे नहीं पता आप क्या करोगे, ऊपर बैठो, ऊपर चढ़ जाओ या उसके ऊपर उंगली करो, कुछ भी करके वो सब्सक्राइब वाला बटन दबा देना। तो फटाफट से जाके सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो में कम से कम 1000 सब्सक्राइब का हम टारगेट रखते हैं और 2000 लाइक का हम टारगेट रखते हैं। तो गाइस ये टारगेट पूरा कर देना। आपके लिए ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आऊंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखेगा। जय हिंद, जय भारत।